वैसे फ्रेंड्स आपके भी Google स्टोरेज यहाँ पे फुल हो चुके हैं, मतलब यहाँ पे हम जैसे photos ओपन कर देते हो तो यहाँ पे ऊपर टॉप में आपको शो हो रहा है you are out of storage, मतलब यहाँ पे आपका Google का डाटा यहाँ पे फुल हो चुका है। अब ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है जो है अनलॉक स्टोरेज डिस्काउंट। इसके ऊपर क्लिक करके फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ चार्जेस हमें देने पड़ते हैं जिससे यहाँ पे ये ERROR रिमूव हो जाता है। बट बिना चार्जेस दिए आप कैसे अपने स्टोरेज को मैनेज कर सकते हो, कैसे क्लियर कर सकते हो एंड कैसे इस ERROR को फिक्स कर सकते हो, वो आज की इस वीडियो में देखने वाले। तो ध्यान से वीडियो को देखिए, वेरी हेल्पफुल वीडियो है। वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक कर सकते हो। तो करते start video without any wasting your time. तो फ्रेंड्स अब मैं आपको पहला तरीका बताने वाला हूँ। पहले तरीके से अच्छा है दूसरा तरीका फ्रेंड्स, उससे भी आपको ध्यान से फॉलो करना है। पहले पहला तरीका जानते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आने के बाद Google Photos ओपन करने के बाद यहाँ पे मैनेज का ऑप्शन आपके सामने आता है। तो सिंपल है, इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे क्लिक कर देते हो तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे भी प्लान अपग्रेड करने के लिए बोला जाता है, बट यहाँ पे आपको क्लिक नहीं करना है, नीचे आ जाना है। नीचे फ्रेंड्स एक ऑप्शन है जो है learn photos and videos, okay, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो जो सबसे ज़्यादा हाई स्टोरेज वाले photo Videos है वो यहाँ पे आपको टॉप में ऊपर शो होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स कुछ वीडियो ऐसे होते हैं जो गलती से यहाँ पे अपलोड हो जाते हैं google ड्राइव में या Google के photos में, ओके। तो उन Videos को फ्रेंड्स आप डिलीट कर सकते हो। कैसे डिलीट कर सकते हो? सिंपली इस तरह से लॉन्ग प्रेस करना है, उसका डाटा भी यहाँ पे दिख जाएगा आपको। आप देख सकते हैं 1.3 GB का एक ही यहाँ पे वीडियो है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आपके Videos यहाँ पे आपको लॉन्ग प्रेस करके सिलेक्ट करना है। जो आप डिलीट करना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप सिलेक्ट करके डिलीट कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे चार Videos यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ, डिलीट के ऊपर क्लिक करके एंड यहाँ पे मूव टू ट्रैश का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे बैक जाता हूँ मैं। अब बैक जाने के बाद यहाँ पे बैक जाता हूँ। फ्रेंड्स बैक जाने के बाद ट्रैश फोल्डर में भी उसे आप सेंड करेंगे उस फाइल को, उस Videos को, तो भी फ्रेंड्स वही ERROR आपका बड़ी आसानी से सॉल्व होता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से हाई एम बी की जो Videos है, photos है, उसे आप डिलीट करके इस ERROR को फिक्स कर सकते हो। तो ERROR भी यहाँ पे आप देख सकते हैं फिक्स हो चुका है। अब यहाँ पे नेक्स्ट तरीका जानते हैं जो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है फ्रेंड्स। अब सेकंड तरीके में फ्रेंड्स यहाँ पे आप Google Photos को ट्रांसफ़र करके अपने डाटा को खाली कर सकते हैं। तो वो कैसे करें, बिल्कुल सिंपल आसान तरीका है। यहाँ पे सिंपली आपको Google Photos के ऊपर क्लिक करना है। अब जो फोटो आपको ट्रांसफ़र करने है उसके उसके ऊपर इस तरह से आपको लॉन्ग प्रेस करना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे ये सिलेक्ट हो जाएगा, जितने आपको फ़ोटो मूव करने हैं वो सिलेक्ट कर दीजिए। सिलेक्ट करने के बाद शेयर के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक नया ऑप्शन है जो है न्यू ग्रुप, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ऊपर उस ईमेल आईडी को डालना है जिस ईमेल आईडी में आप फ़ोटो ट्रांसफ़र करना चाहते हो। तो यहाँ पे मैं ईमेल आईडी डाल देता हूँ। ओके, ईमेल आईडी मैंने सिलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेंड के ऊपर क्लिक करना है। फ्रेंड्स फोटो यहाँ पे सेंड हो चुके हैं। अब यही फोटो फ्रेंड्स आपको दूसरी ईमेल आईडी में दिखाई देंगे। तो मैंने यहाँ पे दूसरी ईमेल आईडी ओपन की है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं वही फोटो यहाँ पे आ चुके हैं।
तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अपने डाटा को मूव करके वहाँ से आप फ़ोटो डिलीट करके स्टोरेज को खाली कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इन दो तरीका का यूज़ करके आप बढ़िया आसान से इस ERROR को फिक्स कर सकते हो। वैसे यहाँ पे भी प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, और कुछ जानकारी जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक करना। अब जाते जाते कोई अकाउंट आपको रिकवर करना है तो स्क्रीन के ऊपर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, कोई वीडियो नहीं है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.